नमस्कार किसान साथियों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं John Deere पाँच डबल जीरो पाँच थर्टी थ्री एच पी और महिंद्रा दो सौ पैंसठ D I power plus thirty five H P के दोनों ही ट्रैक्टर्स में क्या क्या अंतर है इसके बारे में संपूर्ण और विस्तृत जानकारी। साथियों, John Deere की लुक से शुरू करते हैं तो इसमें single piece hood John Deere का टिपिकल स्टाइल और इसके इंजन की बात की जाए तो इसके अंदर 33 थ्री एच का 2100 इंजन रेटेड आरपीएम पे तीन सिलेंडर नॉन टर्बो 2900 सीसी का इंजन लगा हुआ है, जो कि John Deere कंपनी खुद बनाती है। और साथियों, इसके अंदर आपको कूलेंट विद ओवरफ्लो रिजर्वोयर मिल जाता है, जिससे ही कूलेंट खुद से ही डल जाता है और खुद से ही रिजर्व हो जाता है। काफ़ी शानदार है John Deere का इंजन, काफ़ी रिलायबल भी होता है। साथियों, अगर दो सौ पैंसठ के इंजन की बात की जाए तो इसमें 35 एचपी का 1900 इंजन रेटेड आरपीएम, तीन सिलेंडर नॉन टर्बो 2048 सीसी का इंजन लगा हुआ है, जो कि वाटर कूल्ड इंजन है और काफ़ी अच्छा रहता है। इसका एयर क्लीनर जो है वो थ्री स्टेज टाइप का वेट टाइप का क्लीनर है, जो कि प्री क्लीनिंग के साथ आता है और आपके इंजन तक शुद्ध हवा पहुंचाता है। साथियों, John Deere के अंदर बैटरी आगे माउंट की गई है और इसका एयर क्लीनर ड्राई टाइप का डुअल एलिमेंट आता है और इसमें एक सेंसर लगा है, जिससे फिल्टर चोक होने पर आपके डैशबोर्ड पे लाइट एक इंडिकेट कर देती है कि आपका फिल्टर चोक हो चुका है, जबकि ऐसा कोई फीचर महिंद्रा के अंदर नहीं आता है। साथियों, John Deere के इंजन को डीजल प्रोड्यूस करने के लिए माइको बोस कंपनी का इनलाइन पंप, वाटर सेपरेटर और डबल डीजल फिल्टर दिए गए हैं, जिससे कि शुद्ध डीजल John Deere के इंजन तक पहुंचे। और हीट के गार्ड भी दिए गए हैं, जिससे किसान भाई तक गर्मी ना पहुंचे इंजन की। साथियों, महिंद्रा के अंदर अंदर भी double diesel filter, Micro Bosch company का इनलाइन पंप दिया गया है, लेकिन महिंद्रा के अंदर आपको वाटर सेपरेटर नहीं मिलता, जो कि John Deere के अंदर मिलता है। साथियों, John Deere के अंदर आपको non adjustable front axle, single cylinder power steering मिलता है और फ्रंट टायर छः सोलह के मिलते हैं। टेंडम पंप मिलता है, हाइड्रोलिक का पंप अलग है, पावर स्टीयरिंग का पंप अलग है। महिंद्रा के अंदर भी आपको टेंडम पंप मिलता है, लेकिन उसमें जो पावर स्टीयरिंग है वो डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग मिलता है, जबकि John Deere में सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग मिलता है। महिंद्रा के अंदर भी नॉन एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल मिलता है बो टाइप का, जिससे कि टर्निंग रेडियस कम हो जाता है। और इसमें मैकेनिकल स्टीयरिंग का ऑप्शन भी मिलता है, लेकिन John Deere के अंदर आपको मैकेनिकल स्टीयरिंग का ऑप्शन नहीं मिलता। महिंद्रा का फ्रंट टायर छः सोलह का आता है। साथियों, ये देखिए John Deere की शानदार टिपिकल John Deere स्टाइल वाली लुक। पिछले टायर की बात की जाए तो इसमें बारह चार अट्ठाईस और तेरह छः अट्ठाईस दोनों ही ऑप्शन किसान भाई को John Deere कंपनी प्रोवाइड करा रही है। साथियों, ये देखिए ट्रैक्टर के पीछे से लुक काफ़ी शानदार दी गई है और John Deere की फ्यूल टैंक कैपेसिटी 60 लीटर 60 लीटर की दी गई है।
दमदार पिछला एक्सल प्रोवाइड कराता ही है, कराती है कंपनी। और इसके अगर ये देखिए इंडिकेटर्स और फेंडर्स वगैरह काफ़ी अच्छे और मजबूत दिए गए हैं। फाइबर का फ्यूल टैंक है, आयरन का नहीं है। बहुत ही बढ़िया। और हाइट इसका जो पिछला एक्सल है वो क्राउन एंड पिनियन टाइप का स्ट्रेट टेक्नोलॉजी का पिछला एक्सल है, ज़ीरो ग्रेसिंग ग्रीसिंग पॉइंट के साथ, जो कि काफ़ी अच्छा रहता है। पूरा का पूरा एक्सल तेल में डूबा हुआ है। हाइड्रोलिक लिफ्ट कैपेसिटी 1600 केजी की है John Deere की। और इसमें कुछ अदर इलेक्ट्रिक इम्प्लीमेंट ऐड करने के लिए एक सर्किट दिया गया है। थ्री सेंसिंग पॉइंट दिए गए हैं आपके इम्प्लीमेंट को ट्रैक्टर के साथ अटैच करने के लिए, जबकि महिंद्रा में एक ही सेंसिंग पॉइंट आपको मिलता है। यहाँ पर क्यूआरसी कपलर लगाने के लिए एक पाइप दिया गया है, जबकि ऐसी सुविधा आपको कोई महिंद्रा में नहीं मिलती है। और इसकी जो सीट है John Deere की, फाइव वे एडजस्टेबल सीट है, एडजस्टेबल हिच है। साथ ही ये जो आयरन के दो, सॉरी सी ग्लास के दो जो दिख रहे हैं, ये ऑयल चेक करने के लिए है। और अगर पीटीओ की बात की जाए तो इसके अंदर 540 सिक्स स्प्लाइन की पीटीओ आपको मिलती है, 540 आरपीएम, 2100 इंजन रेटेड आरपीएम पे। और इसकी पीटीओ एचपी 29 एचपी है। साथियों, महिंद्रा दो सौ पैंसठ के पिछले हिस्से की बात की जाए तो इसका हिस्सा भी काफ़ी मजबूत आता है और इसका जो हाइड्रोलिक लिफ्ट कैपेसिटी है वो 1200 केजी है, जबकि John Deere में 1800 1600 केजी है। साथियों, इसकी पीटीओ की बात की जाए तो इसमें 32 एचपी की सिक्स स्प्लाइन 540 आरपीएम वाली पीटीओ लगी हुई है, जबकि John Deere में 29 एचपी की पीटीओ लगी हुई है। साथियों, महिंद्रा का पिछला एक्सल इनबोर्ड रिडक्शन टेक्नोलॉजी का पिछला एक्सल आता है ज़ीरो ग्रीसिंग पॉइंट के साथ, जो कि काफ़ी अच्छा है। दोनों ही पिछले एक्सल दोनों ही ट्रैक्टर्स के काफ़ी रिलायबल हैं, आप इजीली उन पर भरोसा कर सकते हैं। ये कुछ एडिशनल डिटेल है महिंद्रा की तरफ से, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। साथियों, इसमें ये टूल बॉक्स आयरन का आता है, जैसा कि मैंने आपको बताया सिंगल सेंसिंग पॉइंट दिया गया है इंप्लीमेंट को अटैच करने के लिए, जबकि John Deere में तीन सेंसिंग पॉइंट आते हैं। दोनों ही ट्रैक्टर्स में फाइव वे एडजस्टेबल सीट आती है, प्लाऊ लैंप दोनों ही ट्रैक्टर्स में आते हैं और काफ़ी हैवी और काफ़ी साफ सुथरा ट्रैक्टर बनाया गया है महिंद्रा का। साथ ही John Deere के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात कर लेते हैं। इसमें डिजिटल और एनालॉग दोनों ही टाइप के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको देखने के लिए मिलते हैं। शानदार John Deere की लुक और छोटा सा स्टीयरिंग व्हील कंफर्टेबल को और बढ़ा देता है। यहाँ पर ये मोबाइल चार्जिंग पोर्ट और पार्किंग का एक स्विच दिया गया है और इधर हैंड रेस, हॉर्न और लाइटिंग John Deere के राइट हैंड साइड पे आपको मिल जाते हैं। साथियों, इस ट्रैक्टर के अंदर नीचे यहाँ पर एक मोबाइल के लिए रखने के लिए पॉकेट दी गई है, की स्विच, पार्किंग, और उसके जस्ट नीचे स्टॉपिंग स्विच दिया गया है ट्रैक्टर को बंद करने के लिए।
साथ ही इसमें सिंगल टाइप का क्लच आता है, डबल क्लच इसमें या डुअल क्लच का ऑप्शन John Deere के अंदर नहीं आता है। और नीचे बम्प दिया गया है, फ्लैट प्लेटफॉर्म नहीं है, oil immersed disc brake tractor के अंदर आते हैं। मल्टी प्लेट हीटिंग के गार्ड दिए गए हैं जिससे कि इंजन की गर्मी आपके पैरों तक ना पहुंचे। और बहुत ही शानदार ट्रैक। और इसके राइट हैंड साइड पे आपको वन टू थ्री फोर और रिवर्स का गियर लीवर, पोजीशन कंट्रोल और ड्राफ्ट कंट्रोल का लीवर 1600 केजी की लिफ्ट कैपेसिटी को कंट्रोल करने के लिए। बहुत ही शानदार ट्रैक्टर है John Deere का। और आपके ये देखिए शानदार लुक। और लेफ्ट हैंड साइड पे आपको पीटीओ का लीवर और क्लच पैडल मिल जाता है। और one A B C sorry A B और रिवर्स गियर का लीवर भी आपको लेफ्ट हैंड साइड पे ही मिल जाता है। साथियों ये है महिंद्रा ट्रैक्टर का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और बड़ा स्टीयरिंग व्हील, जबकि John Deere के अंदर छोटा स्टीयरिंग व्हील आता है। यहाँ पर ये कुछ एनालॉग और डिजिटल दोनों ही क्लस्टर के साथ आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर ये लाइटिंग, पार्किंग, हॉर्न और की स्विच आपको स्टीयरिंग के राइट हैंड साइड पे मिल जाते हैं। और यहाँ पर एक छोटी सी फाइबर की पॉकेट दी गई है, आप अपने मोबाइल को रख कर उसके अंदर ही एक 12 वोल्ट डीसी का मोबाइल चार्जिंग पोर्ट दिया गया है, जो कि एक यूनिक और अच्छा फीचर है। साथियों इसके इसमें सिंगल टाइप का क्लच आपको देखने के लिए मिलता है दोनों ही ट्रैक्टर्स में। और centre shift sliding mesh gear box Mahindra के अंदर आता है, जबकि पार्शियल कांस्टेंट मैश का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। आठ गियर आगे जाने के लिए और दो गियर पीछे जाने के लिए। Multi plate oil immersed disc brake इस ट्रैक्टर के अंदर भी आपको मिल जाते हैं। साथ ही John Deere के अंदर साइड शिफ्ट गियर बॉक्स आता है eight plus four collar shift technology का। और ये पीटीओ का लीवर है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो गियर बॉक्स में भी दोनों ही ट्रैक्टर्स में काफ़ी डिफरेंस है, पीटीओ में भी काफ़ी डिफरेंस है। या ये पोजीशन कंट्रोल और ड्राफ्ट कंट्रोल के लीवर आप देख सकते हैं, 1200 केजी की लिफ्ट कैपेसिटी को कंट्रोल करने के लिए लिफ्ट कैपेसिटी में भी दोनों ही ट्रैक्टर्स में काफ़ी डिफरेंस है। और इनका प्राइस लगभग सेम रखा गया है। साथियों इनके प्राइस की बात की जाए तो ये दोनों ही ट्रैक्टर्स आपको पाँच लाख रुपए के आसपास मिलते हैं। आप डीलर से थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हैं। साथियों यही था फाइव डबल जीरो फाइव और दो सौ पैंसठ पावर प्लस के बारे में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। धन्यवाद।